बस्ती के विकासखंड कुदरहा क्षेत्र के ग्राम पंचायत माधवपुर में हो रहे निर्माणाधीन पंचायत भवन में व्याप्त भ्रष्टाचार की शिकायत तहसील दिवस में डीएम के पास पहुंच गया है। शिकायतकर्ता रविंद्र कुमार ने तहसील दिवस में मानव विहीन व गुणवत्ता की कमी की शिकायत तहसील दिवस में मौजूद जिलाधिकारी से की। शिकायतकर्ता ने तहसील दिवस में डीएम से शिकायती पत्र के साथ पंचायत भवन में प्रयोग हो रहे सेम ईंट को दिखा कर कहा कि ग्राम पंचायत माधवपुर विकासखंड कुदरहा के ग्राम अमरौना में आरजीएसए पंचायत भवन का निर्माण कार्य माह सितंबर में ग्रामीण प्रधान एवं सचिव के द्वारा कराया गया है, जबकि मौके पर मात्र 480 वर्ग मीटर जमीन उपलब्ध है, जो कि आरजीएसए पंचायत भवन के निर्माण के लिए छः सौ उनतालीस दशमलव तिरानबे वर्ग मीटर जमीन की आवश्यकता होती है। ऐसी परिस्थिति में 480 वर्ग मीटर की जमीन उपलब्ध है, जिसकी लंबाई 30 मीटर, चौड़ाई 16 मीटर है, जबकि आरजीएसए पंचायत भवन के निर्माण के लिए पच्चीस दशमलव सात मीटर लंबाई एवं चौबीस दशमलव नौ मीटर चौड़ाई की आवश्यकता है, जिससे ये स्पष्ट है कि ग्राम प्रधान एवं ग्राम सचिव द्वारा तथ्यों को छुपाकर सरकारी धन के बंदरबाट की योजना को बड़ी ही चालाकी से बनाया गया है, जिसमें शिकायतकर्ता ने कहा कि इसका प्रत्यक्ष प्रमाण भी मौके पर निर्माणाधीन पंचायत भवन दे रहा है, जो बिना गुणवत्ता के पंचायत भवन निर्माणाधीन है। पंचायत भवन निर्माण में जमीन खोदकर दीवार बनाकर लगाने का प्रावधान है, जबकि केवल बिम बनाकर के ऊपर पिलर बना दिया गया है और कमी को छुपाने के लिए मिट्टी भरवा दिया गया है। पिलर के नीचे खुदाई कराने की कहीं भी ईंट की दीवार नहीं मिलेगी। 12 एमएम सरिया की जगह 10 एमएम सरिया का उपयोग हुआ है और अव्वल ईंट की जगह सेम ईंट का इस्तेमाल हो रहा है। शिकायतकर्ता रविंद्र कुमार ने तहसील दिवस में डीएम अंद्रावंशी से कहा कि मानक विहीन एवं गुणवत्ता विहीन निर्माणाधीन पंचायत भवन की शिकायत कई बार ग्राम सभा के नागरिकों द्वारा की गई है, लेकिन अभी तक कोई जांच विभाग द्वारा नहीं कराई गई, जिसमें ग्राम प्रधान व सचिव के हौसले भ्रष्टाचार के लिए बुलंद हैं और गुणवत्ता विहीन एवं मानक विहीन निर्माण के लिए पंचायत भवन के भुगतान की फिराक में है। वहीं इस मामले को लेकर डीएम ने शिकायतकर्ता को आश्वासन दिया है कि इस पर कार्रवाई जरूर की जाएगी।